Hello everyone, we all are live now. कैसे हो आप सब लोग? सभी को मेरा सत श्री अकाल, राधे राधे, जय श्री राम, सलाम वालेकुम है। आप सभी लोगों को EduTap Teaching Pariskha पे तहे दिल से आप सभी का स्वागत है। तो जल्दी से फ्रेंड्स आ जाओ, छः बज गए हैं, क्लास का टाइम हो गया है, जल्दी से लाइव हो जाओ फटाफट से, फिर हम अपना सेशन स्टार्ट करेंगे। हाय सुनील दुबे, प्रभात, अंशु, रोमी रानी, सिबानी, अंजलि, मनु, प्रियंका पॉल, गीता, नीलम, कोमल थांगे, राजपाल रावत, सोमाली, केतकी, नेहा, गीता, मलिका रानी, आप सभी लोगों का EduTap पे स्वागत है। जो भी मेरे फ्रेंड्स जुड़ गए हैं सभी का स्वागत है। हेलो रितिका राज जी, ठीक है। बाई चांस फ्रेंड्स अगर किसी का नाम नहीं लिया हो तो प्लीज़ बुरा मत मानिए, नाराज़ मत होइएगा। तो चलो आज के मोटिवेशनल कोट से हम स्टार्ट करते हैं। बीता हुआ कल कभी बदला नहीं जा सकता, लेकिन आने वाला कल हमेशा आपके साथ में होता है। ये चीज हमेशा याद रखना, हम लोग कभी पास्ट को चेंज नहीं कर सकते। मान लो आप लोग नई तैयारी की आप लोगों ने, या टाइम थोड़ा वेस्ट हो गया, हमने पास्ट में जो कुछ भी किया उसको हम लोग चेंज नहीं कर सकते, लेकिन जो फ्यूचर है, जो आने वाला है, वो आपके हाथ में है। आप उसको बदलो, जी जान लगाओ फ्रेंड्स, तैयारी करो यार, अपने एग्जाम्स को क्रैक करो। प्लीज हल्के में मत लो, ये मत सोचो कि नोटिफिकेशन नहीं आई, कोरोना का टाइम चल रहा है, हमें नहीं पढ़ना। यही टाइम बेस्ट है जिसमें हमें पढ़ना है, यही टाइम बेस्ट है जिसमें लोग अपना टाइम वेस्ट करेंगे, लेकिन हम लोग उस टाइम में एग्जाम की तैयारी करेंगे। नहीं पढ़ा जाता सुबह उठ के पढ़ो, ठीक है, चार बजे उठ जाओ, चार से सात पढ़ो, चार से आठ पढ़ो, जितना आप पढ़ सकते हो पढ़ो, क्योंकि वो टाइम लोग सो के बर्बाद करेंगे जो आप पढ़ के बर्बाद करोगे, ठीक है, बर्बाद नहीं आबाद करोगे उस टाइम को। तो पढ़ के आप उस टाइम को यूटिलाइज करोगे, जितने घंटे और लोगों ने सोने में वेस्ट कर दिए, आप उनसे चार से आठ घंटे पढ़ाई में आगे हो गए फ्रेंड्स। इसलिए हमें पढ़ना है, जी जान लगानी है। आज प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे 2016 के। 2016 में तीन एग्जाम्स हुए थे, एक मैं डिस्कस कर चुकी हूँ, एक आज डिस्कस करेंगे, फिर 2016 मई का पेपर भी डिस्कस करेंगे। सारे प्रीवियस ईयर बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पर डिस्कस किए जाएंगे सेशन में आपके साथ, और पीछे का भी हम लर्न करते हुए चलेंगे।
इंग्लिश की क्लास फ्रेंड्स मंडे ऑल्टरनेट पे होती है बारह बजे, ठीक है, मंडे को होती है, उसके बाद वेनसडे को होती है और फ्राइडे को होती है। आज सैटरडे है, आज इंग्लिश की क्लास थी ही नहीं, ठीक है। आप लोगों के लिए जो हमारा वो होता है वो टेलीग्राम पे पोस्ट हो गया है स्केड्यूल, आप उसको देखें प्लीज। और सभी लोगों से एक विनती है मेरे दोस्तों, आ, सभी लोगों से मेरी विनती है मेरे दोस्तों, एक प्लीज एक कॉम्बो सेशन जैसा मैंने और अंकुर सर ने लिया था वैसा प्रीत मैम और केतन सर लेने वाले हैं, प्लीज उस कॉम्बो सेशन में जरूर जुड़िएगा, बहुत मजा आएगा। केमिस्ट्री का पार्ट थ्री भी मेरे दोस्तों इस हफ्ते हो जाएगा, तो जल्दी से क्वेश्चन का आंसर करो। Which one of the following state union territory has a coast on Bay of Bengal? Bay of Bengal की कोस्ट में, कोस्ट पर कौन सी इसमें से यूनियन टेरिटरी या स्टेट प्रेजेंट है? जल्दी से मुझे आंसर दो। मैप रिलेटेड क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। सभी को गुड इवनिंग है फ्रेंड्स जो जुड़ गए हैं। जबर जी बिल्कुल आपका नाम भी मैंने ले दिया, ठीक है, कभी-कभी नाम मिस हो जाते हैं यार। तो चलो वेरी एक्सीलेंट सभी, वेरी गुड एक्सीलेंट, सभी लोगों का आंसर आ गया है। इसका आंसर ऑप्शन नंबर थ्री पुडुचेरी है फ्रेंड्स। उन्होंने आपसे पूछा था कौन सी ऐसी स्टेट यूनियन टेरिटरी है जो coast of Bay of Bengal पे है। ये रहा आपका बे ऑफ बंगाल, इस पर कौन सी स्टेट या यूनियन टेरिटरी है? पुडुचेरी है, ठीक है, ये रहा आपका करेक्ट आंसर। और और ऑप्शन में आपको क्या दिया था? गोवा, गुजरात और केरला। गोवा आपका ये रहा, गुजरात आपका ये रहा और केरला आपका ये रहा। ये अरेबियन सी की तरफ है, बे ऑफ बंगाल की तरफ आपका पुडुचेरी है, जो कि हमारा करेक्ट आंसर है। Next question friends, an example of a plant tree whose seeds travel from one place to another by water. ऐसे प्लांट का या ट्री का एग्जाम, ऐसे प्लांट का, प्लांट या ट्री है जिसके जो बीज हैं, सीड हैं, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते हैं पानी के माध्यम से, वो कौन सा है? वीट, डेट, एप्पल की कोकोनट। जल्दी से बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। नशरा जी आपका नाम भी ले लिया, के एम भावना जी, पुलकित रावत, जो लोग भी पाँच दस मिनट थोड़ा सा लेट हो गए हैं उन सभी का नाम फ्रेंड्स मैंने सेशन में ले लिया, ठीक है। नाम आप खुद ही मुझे बता दे करो कि मैम मेरा नाम ले लो। एक्चुअली कभी-कभी क्या होता है मैं नाम नहीं ले पाती, अगर जरूर आपका नाम पढ़ूंगी आपके मैसेज के साथ तो मैं पक्का आंसर करूंगी।
जी बिल्कुल, आप टेंशन ना लो ने, नेहा वोरा जी, ये पीडीएफ पर पूरा सेशन अपलोड होगा टेलीग्राम पर। आ, कल तो संडे है, ठीक है, कल अपलोड नहीं होगा, मंडे को अपलोड हो जाएगा। मंडे को आपको ये मैप भी साथ में मिल जाएगा। इसका correct answer friends option number four coconut है। जिन भी लोगों ने कोकोनट आंसर लगाया है उनका सही है। तो चलो एक बार इसके बारे में डिस्कस करेंगे। Can seed travel, क्या बीज यात्रा कर सकते हैं? सवाल ये उठता है। सीड फ्लाई नहीं कर सकते, पर फिर भी सीड्स क्या होते हैं, बीज क्या होते हैं, वो हम एनिमल्स के फर पर, हम ह्यूमंस के क्लोथ्स पर चिपक कर एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रैवल कर लेते हैं, यात्रा कर लेते हैं। कौन से कौन से मेथड से ये यात्रा करते हैं, इनके बारे में पढ़ेंगे। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में क्योंकि पूछा गया है। विंड्स के माध्यम से विंग लाइक, जो भी ऐसे सीड्स हैं, जो भी ऐसे फ्रूट्स हैं जिनके सीड्स विंग लाइक होते हैं, ठीक है, जिनके पंख होते हैं, वो विंड के माध्यम से, हवा के माध्यम से फ्रेंड ट्रैवल करते हैं। जैसे आप यहाँ पर एक एग्जाम्पल देखो, मैंने यहाँ पर सनफ्लावर एंड ओक, इसका उदाहरण है सूरजमुखी और ओक। ये रहा आपका प्लांट फ्लावर। अब क्या हुआ, इसके जो सीड्स है ये आप देख सकते हो, इसके विंग्स हैं, विंग्स जैसे हैं, आप यहाँ पर इस फाइल में देख सकते हो, इसके विंग्स हैं, तो ये हवा के साथ उड़ जाते हैं इस प्रकार के सीड्स। कुछ सीड्स ऐसे हैं जो वाटर में भी ट्रैवल करते हैं, ठीक है, कुछ फ्रूट्स ऐसे हैं जिनके सीड्स वाटर में ट्रैवल करते हैं, ये सीड्स पानी में गिर जाते हैं, सी और रिवर के माध्यम से ये एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते हैं। फ्रेंड्स इसका एग्जाम्पल कोकोनट है, नारियल। यहाँ पे मैंने इमेज भी लगाई है, ये वाटर में जब ये टूट कर गिरते हैं, ठीक है, तो पानी में गिरते हैं और पानी के माध्यम से ये ट्रैवल करते हैं। यही आपसे क्वेश्चन में उन्होंने पूछा था। अब एनिमल्स जो होते हैं आपके जानवर, वो क्या करते हैं, कभी-कभी कोई फ्रूट तोड़ा, उन्होंने मुंह में लिया, अब वो फ्रूट खाते हैं, खाते खाते उड़ जाते हैं, या फिर जंगलों में मंकीज होते हैं वो फ्रूट को खाते हैं, वो क्या करते हैं, सीड को फेंक देते हैं कहीं पर भी। तो एक जगह से दूसरी जगह सीड ट्रैवल होता है एनिमल्स के थ्रू भी, पशुओं के थ्रू भी बीज ट्रैवल होता है। एग्जाम्पल है इसका जेंथम, ठीक है। अब इस प्रोसेस में, अब जेंथम का प्रोसेस भी देख लेते हैं, ठीक है। जेंथम का प्रोसेस में क्या होता है, जो राइप्ड फूड होता है वो बर्स्ट करता है। ये रहा आपका ये फ्रूट। क्या होता है, फ्रूट इतना भर जाता है कि एक टाइम पे फ्रूट फट जाता है। जब ये फ्रूट फटता है तो इसकी जो बीज है ये जगह जगह डिस्पर्स हो जाते हैं, जगह जगह फैल जाते हैं। ये बात थोड़ी ध्यान में रखना। एग्जाम्पल है इसका कैस्टर, सोयाबीन और बालसम, ठीक है। आपको ये ध्यान में रखने हैं थोड़े से एग्जाम्पल, ठीक है। वैसे तो अब तक विंड के ऊपर क्वेश्चन, वाटर के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है जिसका रीजन कोकोनट है, बट बाय चांस कभी इनमें से भी क्वेश्चन आ जाए तो आपको थोड़े से उदाहरण दिमाग में हमेशा होने चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स एक चीज देखो, जब भी मैं कभी भी थंबनेल के ऊपर ये लिखवाऊंगी EVS, तो आपको ध्यान में रखना है EVS पेपर वन में आती है, पेपर वन के लिए होती है। जब भी कभी आपको जो सेशन दिखता है, नोटिफिकेशन आती है, उस पर जब भी साइंस कंटेंट लिखा होगा तो आपको ये ध्यान में रखना है कि ये पेपर टू के लिए है साइंस कंटेंट। कभी भी थंबनेल पे CTET या All State TET लिखा होगा तो मतलब CTET और जितने भी स्टेट टेट्स हैं, ठीक है, जो भी UPTET हो गया और जितने भी स्टेट टेट है, सुपर टेट, कोई भी टेट, वो सारे टेट एग्जाम्स के लिए ये पार्ट जो मैं पढ़ाने वाली हूँ बेनिफिशियल है। जब भी लिखा होगा CTET, KVS, D triple S B, तब भी आप सभी को जुड़ना है, क्योंकि वो KVS, D triple S B, CTET सबके माध्यम से इंपॉर्टेंट होता है, सबके रिस्पेक्ट में इंपॉर्टेंट होता है। मैं सेशन ऐसा बनाती हूँ जिससे सभी बच्चों का फायदा हो। Which one of the following statement is true about Sunita Williams? Friends, इतनी बारी पढ़ चुके हैं सुनीता विलियम्स के रिलेटेड जो भी स्टेटमेंट ट्रू है आपको ये बतानी थी। She is the second women astronaut of Indian origin. वो दूसरी महिला एस्ट्रोनॉट है, अंतरिक्ष यात्री हैं इंडियन ओरिजिन की। She is second astronaut of Indian origin. She is first women astronaut. She is first women astronaut of Indian origin. इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट सुनीता विलियम्स के बारे में क्या है, ये आपके एग्जाम में आया हुआ है, बड़ा इजी क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ। अरे क्या बात है, वेरी गुड फ्रेंड्स। फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर वन है। She is the second women astronaut of Indian origin. Friends वो इंडियन ओरिजिन की सेकंड वुमेन एस्ट्रोनॉट है, इंडियन ओरिजिन की फर्स्ट वुमेन एस्ट्रोनॉट कल्पना चावला है। अब हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। अब स्पेस ट्रैवल के बारे में, अंतरिक्ष यात्रा के बारे में थोड़ा सा और डिस्कस करेंगे हम आंसर से रिलेटेड। दे, देखो हम सभी को पता है जो भी चीजें अर्थ पर होती हैं वो फॉल होती हैं ग्रेविटी के कारण, गुरुत्वाकर्षण के कारण, ये बात आप सबको पता है। फर्स्ट पर्सन जो स्पेस में गया वो यूरी गार्जियन है, इसका नाम याद में रखना, ये एग्जाम में आ सकता है। Neil Armstrong was the first man to walk on moon. जो चंद्रमा पर पहला इंसान जिन्होंने वॉक की थी वो नील आर्मस्ट्रॉन्ग है, ये भी आपको नाम याद रखना है। Rakesh Sharma was the first Indian who stepped in space. अंतरिक्ष में जाने वाले पहले हिंदुस्तानी, पहले भारतीय राकेश शर्मा है। ये सारे नाम याद रखो, पेपर में पूछे जा सकते हैं। कल्पना चावला एक इंडो अमेरिकन थी, ठीक है फ्रेंड्स, ये इंडो अमेरिकन थी एस्ट्रोनॉट, फर्स्ट इंडियन वुमेन थी, फर्स्ट इंडियन वुमेन एस्ट्रोनॉट थी जिन्होंने क्या किया, स्पेस में गई थी वो। 2003 में एक स्पेस डिजास्टर हुआ था, एक शटल डिजास्टर हुआ था जिनमें इनकी मृत्यु हो गई थी। सुनीता विलियम ने छह मंथ से अधिक स्पेस में गुजारा है। She is the second women astronaut of Indian origin. मैं बार बार ये लाइन इसलिए बोलती रहती हूँ ताकि ये आपको याद हो जाए। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है और प्रोबेबिलिटी है कि दोबारा भी पूछा जाएगा।
ठीक है फ्रेंड्स, आप टेंशन मत लो, सारा कुछ कवर करेंगे। देखो मुझे किसी ने रिक्वेस्ट की थी कि मैम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करवाए जाएं। हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बहुत तसल्ली से बहुत अच्छे से करते हैं, ये करने बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में से कुछ टाइप, कुछ कॉन्सेप्ट एग्जाम में हमेशा रिपीट होते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी देखो, ठीक है। अब सेशंस में मैं क्या करती हूँ, जो मैंने कॉम्बो सेशन और मेगा सेशन लिया था, UPTET और बहुत डिफरेंट डिफरेंट टेट एग्जाम्स के क्वेश्चंस भी आपको प्रैक्टिस कराती हूँ। हम प्रीवियस ईयर भी करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के क्वेश्चंस भी करेंगे। मॉक टेस्ट में डिफरेंट क्वेश्चंस मैं आप ले, आपके लिए लेके आऊंगी, चाहे वो मैं बनाऊं, चाहे वो मैं किसी पर्टिकुलर बुक से उठाऊं, जैसे मर्जी करूं, ठीक है। लेकिन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कवर करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक आइडिया मिलता है और इनमें से भी क्वेश्चन बहुत ज्यादा रिपीट होते हैं। आप लोगों को पता है ये बहुत इजी क्यों लग रहे हैं और ऐसा क्यों लग रहा है कि मैम ये तो आता है, ये तो किया हुआ है, क्योंकि मैंने कराया ही इतनी बार है, ठीक है। मैंने चीजें बोल बोल के कराई आपको इतनी बार है कि अब आपके लिए ये बहुत बहुत ज्यादा इजी हो गई हैं, बट हमें इनको भी कवर करना है, ठीक है, मिस नहीं करना। Kahwa is a special type of tea beverage popular in. Kahwa जो है वो कहाँ की पॉपुलर है ये बताओ मुझे जल्दी से। Thank you so much Jabar ji. ठीक है गुड्डी, गुड्डी जी, बिल्कुल मैंने आपकी रिक्वेस्ट देख ली है, मैं बिल्कुल जो आप कह रहे हो हो जाएगा। Thank you so much Himani ji, आप इतना सपोर्ट कर देते हो ना, बस वही मेरे लिए बहुत बहुत कुछ होता है, ठीक है। Thank you so much friends. इसका करेक्ट आंसर क्या बात है आ गया है। इसका correct answer option number one Kashmir है। जो कावा है वो special type of tea Kashmir की है, याद रखना एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। जो टी होती है स्टेट जम्मू एंड कश्मीर की, कावा जो टी है उसको मैजिक टी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ये कश्मीर की टी है, आप याद रखना। बहुत सारे लोगों ने कावा पिया भी होगा, ठीक है। ये जो टी होती है इस ये boiled by Kashmiri green leaves, saffron, cloves, cinnamon, honey और ये सारी चीजें बना मिलाकर इस टी को बनाया जाता है। ये और भी जगहों पर फेमस है, और भी जगहों पर पी जाती है। पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान और सेंट्रल एशिया में ये टी पी जाती है। इंडिया में जो कावा है वो कश्मीर से फेमस है, याद रखना प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। और मुझे एक चीज तो ये पता है कि अब की डेट में अगर मैं आपसे आज पूछूं कि मेरे दोस्तों मुझे ये बताओ कि EVS आपको कितनी आती है, कैसी आती है, तो मैं उम्मीद करती हूं कि आप सब अब मुझे ये कह दोगे कि मैम बिना रिवीजन के हम EVS का पेपर दे सकते हैं। जो आ, शायद आप उसको सपना ही कह लो, ये मेरा सपना है कि आप एक दिन, बट सच्चे दिल से कहना, जब आपका सच्चा दिल होना होगा ना कि हाँ ये सच है, हम दिल से कह रहे हैं कि हाँ मैम अब हम बिना रिवीजन के पेपर दे आएंगे, उस दिन प्लीज मुझे बताना और उसी दिन मेरी ड्रीम पूरी होगी जिसमें मैंने आपको प्रॉमिस किया है कि बिना रिवीजन के जाओगे पेपर देने।
In a village people make in a village people make their houses having very thick walls that are plastered with mud. The roof of the houses are made by thorny bushes and the area is very scarce of, और यह बहुत ज़्यादा हॉट है और यहाँ रेनफॉल बहुत कम होती है। घर मोटी मोटी दीवारों के बने हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इसका आंसर बता दो क्या होगा। मैंने इसका आंसर नहीं लगाया ऑप्शन में। अरे क्या बात है, इसका आंसर लगाने की जरूरत भी नहीं है। इसका आंसर ऑप्शन नंबर टू राजस्थान है। ठीक है, यह ऑप्शन हमेशा ध्यान में रखना। जब भी मैं आपको पीडीएफ दूंगी टेलीग्राम पे तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करके दे दूंगी, वैसे मुझे जरूरत नहीं है, आप सबको ये आता है। फ्रेंड्स चलो फटाफट से घरों को रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले लद्दाख के घर हमें देखने को मिलते हैं। लद्दाख एक ठंडा डेजर्ट है, यहाँ पर दो मंजिला घर होते हैं। आपको जो भी हाउसेस के बारे में याद है फटाफट से लिखना शुरू कर दो। मेरा सुनते रहो, लेकिन आपके हाथ इस टाइम पे टाइपिंग पर जुट जाने चाहिए। ठीक है, ये लद्दाख जो है वो कोल्ड डेजर्ट ठंडा रेगिस्तान है। यहाँ पे जो हाउसेस होते हैं फ्रेंड्स दो मंजिला घर होते हैं। नीचे की मंजिल पर कोई भी खिड़की नहीं होती, नीचे की मंजिल पर सारा जरूरत का सामान हो गया, जानवर हो गए, ये सब रखे जाते हैं और ऊपर की मंजिल पर लोग रहते हैं। बहुत ज्यादा ठंड पड़ने के कारण लोग भी कभी-कभी नीचे की मंजिल में शिफ्ट हो जाते हैं रहने के लिए। लद्दाख के जो ट्राइब है, ट्राइब का नाम चंपा है, चंगपा, और ये लोग अपने टेंट को, जो अपना टेंट बनाते हैं उसको रैबो कहते हैं। पश्मीना शॉल लद्दाख में है, मतलब लद्दाख से में फेमस है। पश्मीना शॉल मेरे दोस्तों छह स्वेटरों जितनी गर्म होती है और ढाई सौ घंटे पश्मीना शॉल को बनाने के लिए लगते हैं, क्योंकि जो हायर ऑल्टीट्यूड पे गोट प्रेजेंट होती है, ठीक है, जिससे जिसके हेयर यूज करते हुए पश्मीना शॉल बनाते हैं, उसके बाल इतने ज्यादा पतले होते हैं कि वो मशीनों से पश्मीना शॉल को नहीं बना सकते। ठीक है, हाथों द्वारा पश्मीना शॉल बनाई जाती है, इसीलिए एक पतली सी पश्मीना शॉल भी छह स्वेटरों जितनी गर्म होती है, ढाई सौ घंटे उसको बनाने के लिए लगते हैं। तभी पश्मीना शॉल बहुत बहुत ज्यादा कॉस्टली होती है। अगर आपको कोई पश्मीना शॉल बहुत महंगे रेट पे बताए तो प्लीज, अगर वो ओरिजिनल पश्मीना है तो ऑब्वियसली इतना रेट देना भी बनता है, क्योंकि आप खुद सोचो इसको बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत लगती है मेरे दोस्तों। ठीक है, असम, असम के घर आप अपने सामने देख सकते हो। असम में बहुत ज्यादा बारिश पड़ती है फ्रेंड्स, हैवी रेनफॉल होती है असम में, इसलिए जो घर है वो बैम्बू के बनाए जाते हैं। ठीक है, घर जो है दस से बारह फीट ऊंचे बनाए जाते हैं ताकि बारिश से ये घर खराब ना हो जाए। ये रहे आपके असम के घर, इन्हें आप देख सकते हो। जो टी है, चाय, वो हमारी असम से फेमस है, आपको याद रखना है। बिहू जो है असम का डांस और फेस्टिवल है। ठीक है, उसके बाद असमी बोडो असम की लैंग्वेजेस हैं आपको ये, और मूगा सिल्क असम से फेमस है। ये सारी बातें दिमाग में रखो, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सारी चीजों को लिंक करके कनेक्ट करके चलना है। आज भी वही बात रहेगी पढ़ने की।
क्या बात है फ्रेंड्स, नीचे मैं देख रही हूँ कमेंट सेक्शन में धनाधन आंसर्स आ रहे हैं। मैं आपको रिवाइज करवाती हूँ, आप मुझे रिवाइज करवाते रहो, ठीक है। कानों से सुनते रहो, फटाफट टाइप भी करते रहो। राजस्थान की बात करते हैं, जो हमारा ऑप्शन था फ्रेंड्स, राजस्थान जो है वो गर्म रेगिस्तान है, यहाँ पे बारिश बहुत ज्यादा कम होती है। जो हाउसेज होते हैं वो मिट्टी की दीवारें बनाई होती हैं, मिट्टी से बनाते हैं। काउडंग से, गाय के गोबर से लीप पोत कर इनकी दीवारों को बड़ा सुंदर बनाया जाता है। एक तो ताकि वो ब्रेक ना होए, दूसरी इंसेक्ट्स अंदर ना आ सके, ये आपको ध्यान में रखनी है। इनकी जो छतें होती हैं वो थॉर्नी बुशेस की, कटीली झाड़ियों की बनाई होती है, यहाँ पर आप देख सकते हो। अब श्रीनगर और कश्मीर के घर आप देख सकते हो फ्रेंड्स, इनकी छतें इस तरह से होती हैं, इनकी ढालू छतें होती हैं ताकि रेनफॉल पड़े, स्नोफॉल हो, ठीक है। बारिश यहाँ पर बहुत ज्यादा पड़ती है, बर्फबारी भी होती है, छतों पर ये सारी चीजें इकट्ठी ना हो जाए। अगर छतें ऐसी होंगी तो बर्फ उस पर इकट्ठी हो जाएगी, अगर ढालू छतें होंगी तो वो सारी की सारी नीचे गिरती रहेंगी, इसीलिए यहाँ के घरों की ढालू छतें होती हैं। इमेज मैंने आपके सामने लगा दी है, आप देख सकते हो। अब तो इतनी बारी पढ़ भी चुके हैं कि हम सपने में भी ये बातें आपको घूमती रहती होंगी। फ्रेंड्स, मैप साथ साथ करना बहुत जरूरी है। जिस भी स्टेट के बारे में मैं जिक्र करूं, मेरी विनती रहेगी आप सबसे, प्लीज मैप पर साथ साथ मार्क करते रहो। लद्दाख हमारा यहाँ है, हम लद्दाख के बारे में बात कर चुके हैं। हम जम्मू कश्मीर की कावा टी के बारे में बात कर चुके हैं, वो यहाँ प्रेजेंट है, ठीक है। उसके बाद हम पुडुचेरी के बारे में बात कर चुके हैं, जो बे ऑफ बंगाल की तरफ को है, ये भी याद रखना। केरला, आपका महाराष्ट्र और गुजरात हमारे ऑप्शंस में आए थे, जो हमारी अरेबियन सी की तरफ लगते हैं। असम के घर हम डिस्कस कर चुके हैं, यहाँ पर मेरे दोस्तों असम प्रेजेंट है, राजस्थान यहाँ प्रेजेंट है, राजस्थान के घरों के बारे में भी हम एक डिस्कशन कर चुके हैं। इसी तरह से पढ़ने के साथ साथ मैप पर भी नजरें दौड़ाते रहना है, क्योंकि मैप भी हमें एग्जाम में याद करना है, याद करके जाना है। कभी मैप से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ गया, किसी ने बोल दिया भाई एक व्यक्ति को मान लो दिल्ली से मध्य प्रदेश जाना है, तो वो कौन सी दिशा में जाएगा? आपको जब तक यही नहीं पता होगा मैप में दिल्ली कहाँ है, मैप में मध्य प्रदेश कहाँ है, मैप में कर्नाटका कहाँ है, पुडुचेरी कहाँ है, आप तब तक कैसे बताओगे कि क्या डायरेक्शन में वो व्यक्ति ट्रैवल करेगा। मैप बाय हार्ट आपकी आंखों में, दिमाग में छप जाना चाहिए, इसलिए मैप को बार बार मेरे दोस्तों याद करते रहना, ठीक है। नेक्स्ट फ्रेंड्स, ये रहा आपके लिए question. Every bee hive, every bee hive has one queen bee. हर एक बी हाइव में क्वीन बी होती है, रानी मधुमक्खी। अ फ्यू मेल बीज, कुछ मेल बीज होती है, एंड मेनी वर्कर बीज, और वर्कर बीज होती हैं। Which of the following statement is true या आर ट्रू? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है ये बताइए। Worker bee fly around in a search of nectar. जो वर्कर बी है, कार्यकर्ता मधुमक्खी है, वो इधर उधर घूमती है नेक्टर की तलाश में। Male bee do not have any work to do. जो मेल बी है उनको कोई काम नहीं करने के लिए हाइव में। The queen bee lays egg. जो क्वीन बीज है वो एग्स ले करती है। Worker bees are female only. जो वर्कर बीज हैं, कार्यकर्ता मधुमक्खियां हैं, वो फीमेल ही होती हैं। जल्दी से मुझे बताओ।
तमन्ना जी क्वेश्चंस तो हो गए हैं कुछ डिस्कस, कोई बात नहीं, आप लेट आए हो, अब जुड़ जाओ, ठीक है। क्या बात है, वेरी गुड। पटोला साड़ीज गुजरात से बिंदु जी, शाबाश। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दो मेरे फ्रेंड्स, ठीक है, और जल्दी मुझे बताओ कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। वेरी गुड, आप लोग डांस वांस भी साथ साथ कनेक्ट करके बताते रहते हो फ्रेंड्स, एक्सेलेंट बात है ये भी, ठीक है, वेरी गुड। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर टू है। वेरी गुड, सभी लोगों ने ऑलमोस्ट करेक्ट आंसर दे दिया है। वर्कर बीज कार्यकर्ता मधुमक्खी रस संग्रहण करती है, नेक्टर की सर्च में इधर उधर घूमती है, लीची फ्लावर की तरफ ये सबसे ज्यादा अट्रैक्टिव होती है। मेल जो बीज है उसका कोई काम नहीं होता, मेल बी का काम ये होता है कि वो फीमेल बी को ढूंढे, फीमेल बी के पास जाए और जो उनकी तैयारी करवाएं कि वो अंडे दें, ठीक है, एग लेज करें। क्वीन बी अंडे देती है, बिल्कुल करेक्ट, और वर्कर बी फीमेल होती है, ऑप्शन नंबर टू फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर था। अब मधुमक्खियों के बारे में बात हो गई, और अगर आप बाकी एनिमल्स को रिवाइज करे बिना सेशन से चले गए तो स्नेक, एलिफेंट, बाघ, टाइगर, जिराफ, ठीक है, ये सारे लोग बुरा मान जाएंगे। तो फटाफट से फ्रेंड्स इनके बारे में आपको सब कुछ आता है, ठीक है, सब कुछ आपको पता है, सब कुछ आता है। फटाफट से आंसर्स कमेंट लिखने शुरू कर दो, ठीक है, कि कौन सा क्या होता है। मैं बोलती जाती हूँ, आपका काम सिर्फ सेशन में सुनना है मेरे को और आंसर करना है। शाबाश, आंसर नीचे शुरू हो गए हैं, तो चलो फिर इसी बात पर मैं भी स्टार्ट कर देती हूँ। सबसे पहले डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स स्नेक के बारे में, सांप के बारे में, ठीक है। स्नेक के बारे में क्या डिस्कस करेंगे? स्नेक के एक्सटर्नल ईयर्स नहीं होते, भारी कान नहीं होते। ये क्या करते हैं, ये फील करते हैं वाइब्रेशंस को, कंपन को, जो ग्राउंड से इन्हें प्राप्त होती है, मिलती है जमीन से, उसको महसूस करते हैं, अवशोषित करते हैं वाइब्रेशंस को, ठीक है, जिनसे इन्हें पता चलता है कि हाँ अब मेरा कोई प्रे आ रहा है सामने से या कोई खतरा है। स्नेक के हॉलो टीथ होते हैं, ये रहे, जिन्हें फन कहा जाता है। जो स्नेक बाइट, अगर आप, अगर किसी व्यक्ति को कोई स्नेक काट ले तो उसकी मेडिसिन उसके जहर से ही मिलती है, ठीक है। बहुत मैनी काइंड ऑफ स्नेक्स हैं हमारी कंट्री में, पर चार काइंड ऑफ स्नेक्स हैं जो हमारी कंट्री में पॉइजनस हैं। आपको इनके नाम जरूर याद होने चाहिए, एग्जाम में पूछ सकते हैं। कोबरा, करैत, रसल वाइपर और सॉ स्केल वाइपर। मैं इतनी बारी बोल चुकी हूं कि अब तक आपको ये याद हो गए होंगे। Cobra, krait, Russell viper, saw scale viper. Cobra, krait, Russell viper, saw scale viper. I guess ये नाम आपको याद हो गए होंगे। फ्रेंड्स अब हनी बीज के बारे में बात कर लेते हैं, इनको भी क्यों छोड़ना, ठीक है, इन्हीं के ऊपर तो क्वेश्चन आया था। हनी बीज क्या होती है? जो हनी बीज होती है, मधुमक्खियां, ये अट्रैक्ट होती है लीची फ्लावर की तरफ, ठीक है। बी कीपिंग करने का सबसे बेस्ट टाइम अक्टूबर टू दिसंबर है। बी कीपिंग सबसे ज्यादा बिहार राज्य में प्रैक्टिस की जाती है। मधुबनी पेंटिंग्स हमारी बिहार राज्य से है, लीची हमारी बिहार राज्य से। और लिट्टी चोखा बिहार का फेवरेट फूड है, फेमस फूड है। ये सारी बातें एक साथ ही याद करनी है, अलग अलग में हम कंफ्यूज हो सकते हैं, ठीक है। बेस्ट टाइम बी कीपिंग करने का अक्टूबर टू दिसंबर है, ये भी बात फ्रेंड्स याद रखना। एवरी बी हाइव, हर एक बी हाइव में एक रानी मधुमक्खी होती है जो अंडे देती है। कार्यकर्ता मधुमक्खियों का काम क्या होता है कि वो रस का संग्रहण करें, इधर उधर रस की खोज करें, वो नेक्टर की खोज करती है हनी की, हनी बनाने के लिए। आपको ये सारी बातें फ्रेंड्स याद रखनी है, ध्यान में रखनी है। अब उसके बाद एलिफेंट के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि हम एलिफेंट्स को भी छोड़ नहीं सकते। एलिफेंट्स हो गए हाथी। हाथी हमारे हर्बीवोर्स होते हैं। एलिफेंट्स के बड़े-बड़े कान होते हैं जिनको वो फ्लैप करके अपने बॉडी टेम्परेचर को अच्छा रख लेते हैं, ठीक है। फीमेल जो होती है वो जो ग्रुप होता है, जो एक एलिफेंट का हर्ड होता है, ग्रुप होता है, उसमें जो मादा सबसे बड़ी ओल्डेस्ट फीमेल होती है वो उसकी लीडर होती है। चौदह से पंद्रह साल के बाद जो मेल हाथी होते हैं वो उस ग्रुप को छोड़कर चले जाते हैं। एलिफेंट 7.5 लीटर वाटर पी लेते हैं एक ही टाइम पर, ये बात याद रखना। वो 100 किलोग्राम ऑफ लीफ ट्विग्स एक दिन में खा सकते हैं, आपको ये भी ध्यान में रखना है। एलिफेंट दो से चार आवर्स होते हैं। फ्रेंड सोने का टाइम इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो पूछ लेते हैं कि सबसे ज्यादा कौन सा जानवर सोता है, सबसे कम कौन सा जानवर सोता है। इनको मिट्टी में खेलना बहुत पसंद है और पानी में, क्योंकि जो मड है इनकी स्किन को ठंडा रखती है। जैसे ये देखो कितना ज्यादा एंजॉय कर रहा है, ये पहले मिट्टी में खेल रहा है फिर ये पानी में खेलेगा। तो ये सारी बातें हमें ध्यान में रखनी है ताकि भूल ना जाए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराने का एक और मोटिव है फ्रेंड्स, ताकि आप में कॉन्फिडेंस बिल्ड हो। आप क्वेश्चंस को देख के बोलो मैम ये तो आपने कराए हुए हैं, ये भी आपने कराया है, ये भी आपने कराया है, ले इतना इजी पेपर आया था, मैं तो चुटकी हो मैं EVS सॉल्व कर दूंगा पंद्रह मिनट में, पूरी की पूरी EVS मेरी सॉल्व हो जाएगी एग्जाम में। ये कॉन्फिडेंस आना चाहिए। प्रीवियस ईयर वाली क्लास जरूर अटेंड करा करो, लाइव अटेंड करा करो, ताकि आप लोगों में ये कॉन्फिडेंस बिल्ड हो। नेक्स्ट फ्रेंड, टाइगर बाघ के बारे में हम बात करेंगे। जो टाइगर होता है वो 40 किलोग्राम ऑफ मीट जो है वो एक ही टाइम में खा लेता है, ठीक है, ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। जो इसकी आईसाइट होती है, देखने की कैपेसिटी, वो ह्यूमन से छह गुना ज्यादा होती है नाइट में। फ्रेंड यहाँ पर छह आ गया है और आपको पता है सिक्स बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, हम सिक्स को मिस कभी भी नहीं करते। तो सिक्स से हमें याद आता है कि जो लुई ब्रेल है उन्होंने ब्रेल लिपि बनाई थी, ब्रेल लिपि में छह बिंदु होते हैं, याद रखना। सुनीता विलियम्स जो इन, जो सुनीता विलियम्स ने सिक्स मंथ से अधिक स्पेस में बिताया था। सुनीता विलियम्स जो है वो सेकंड विमेन एस्ट्रोनॉट है इंडियन ओरिजिन की, ये बात हमें ध्यान में रखनी है। पश्मीना शॉल लद्दाख से है, लद्दाख की चंगपा ट्राइब है, चंगपा ट्राइब के लोग अपने टेंट को रेबो कहते हैं और यहाँ पश्मीना शॉल मिलती है जो छह स्वेटरों जितनी गर्म है और ढाई सौ घंटे इसको बनाने में लगते हैं। फिर हमने कुछ वेट की बात भी की थी, weight of an object on moon upon weight of an object on earth is equal to one by six होता है, ये भी आपको याद रखना है। फ्रेंड सिक्स के लिंक्स याद रखो। EVS में छह थीम्स होती हैं, छह थीमों में EVS बटा हुआ है।
सिक्स नंबर हमारी EVS के एग्जाम के लिए बड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कह लो लकी है, क्योंकि इससे बहुत ज्यादा क्वेश्चन हर साल पूछे जाते हैं, ठीक है। अब इन ये क्या करते हैं, ये अपने कान को इधर उधर मूव कर सकते हैं सुनने के लिए। इनको ये तक पता चल जाता है कि झाड़ियों में, ठीक है, या रसलिंग ऑफ लीव्स है, मतलब हवा से लीव्स हिल रही है, या फिर झाड़ियों में कोई जानवर प्रेजेंट है। टाइगर बहुत ज्यादा अलर्ट होते हैं फ्रेंड्स, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा स्लॉथ। स्लॉथ के बारे में क्या करना है वो देखते हैं। जो स्लॉथ है वो मैमल्स हैं जो बियर की तरह दिखते हैं, बड़े क्यूट होते हैं स्लॉथ। ये रहा स्लॉथ आपके सामने। ये नॉक्टर्नल एनिमल है, निशाचर जानवर है। ये अराउंड सतारह आवर्स एक दिन में सोते हैं, बात ध्यान में रखना मेरे फ्रेंड्स, पेपर में पूछा जा सकता है। स्लॉथ क्या करता है, ईट करता है लीव्स, जिस पेड़ पे वो रहता है उसी की पत्तियों को वो खाता है। स्लॉथ 40 ईयर्स तक जीवित रहता है। 40 से friend tiger 40 kilogram of meat खाता है एक टाइम पर, ये भी आपको लिंक करना है, याद रखना है, ठीक है। ये मूव अराउंड करते हैं डिफरेंट डिफरेंट ट्रीज पर, ठीक है। तो 8 ट्रीज पर कुल ही अपनी लाइफ स्पैन में इधर उधर रहते हैं, उन्हीं की पत्तियां खाते हैं, याद रखना। वंस इन अ वीक नीचे आते हैं अपने आप को रिलैक्स फील कराने के लिए। क्या बात है, शाबाश। उसके बाद फ्रेंड्स जिराफ के बारे में देखते हैं। जिराफ टॉलेस्ट मैमल है अर्थ पर, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। 5 मीटर हाइट होती है इसकी, ठीक है। ये स्लीप बहुत कम स्लीप करता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ये सिर्फ 2 घंटे सोता है 24 घंटों में। अगर आपसे कभी क्वेश्चन आ जाए ऐसा कौन सा जानवर है जो सबसे कम सोता है, तो जिराफ है। ऐसा कौन सा जानवर है सबसे ज्यादा सोता है, वो स्लॉथ है, वो 17 घंटे सोता है, जिराफ 2 घंटे सोता है। इसकी लाइफ टाइम 25 साल है, ये 25 साल तक जीवित रहते हैं। स्लॉथ 40 साल तक जीवित रहते हैं। 40 से 40 टाइगर 40 किलोग्राम मीट एक टाइम में ग्रहण कर लेता है, खा लेता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स बस एक चीज मुझे आपसे कहनी है, आपको सेशन अटेंड करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वाला जरूर लगाना है। एक कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है, हमें भरोसा होता है कि यार ये सब्जेक्ट मुझे आ गया, अब मैं बाकी सब्जेक्टों पर जोर लगा लूं, ठीक है, ये सब्जेक्ट मेरा पक्का है, ये तो सिर्फ लाइव सेशंस देखकर ही हो जाएगा, क्योंकि मैम बोल बोल के याद ही इतना करा देती है कि घर पर इसको मुझे टाइम नहीं देना। मैं ऐसा करता हूँ बाकी चीजों पर टाइम इन्वेस्ट करता हूँ, मैं कुछ और पढ़ता हूँ। फ्रेंड्स सेशन में जरूर आना है, प्रीवियस ईयर की बुक भी खोलने की जरूरत नहीं है, मैं सारा कुछ करवाती हूँ, हर एक चीज करवाती हूँ। बस आपसे एक चीज मांगती हूँ कि मेरे लिए लाइव आ जाया करो, जो लोग आ सकते हो, ठीक है, जो लोग नहीं है मजबूर वो बस लाइव आ जाया करो यार, एक काम कर दिया करो बस, इतना बहुत है मेरे लिए, और मुझे आप लोगों से कुछ भी नहीं चाहिए, बस लाइव आ जाओ, ठीक है। और ये हो गया फ्रेंड्स, तो हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। In which one of the following state tapioca grown? Tapioca कहाँ ग्रोन होता है, जल्दी से बता दो मेरे दोस्तों, मेरे को नहीं लगता कि आपको नहीं आता होगा, बड़ा आसान क्वेश्चन है, हम सभी को आता है ये तो, ठीक है। इतनी बारी चीजें करा दी हैं तभी आपको ऐसा लगता है तो बड़ा इजी है, ये तो हम इजीली कर लेंगे, यही मैं चाहती हूँ।
क्या बात है, thank you Mallika Rani ji. ये ऐसे कुछ मैसेजेस जो मुझे कह देते हैं मैम EVS में कॉन्फिडेंस हो गया, मैम EVS हमें आ गई, मैम हम EVS तो बिना रिवाइज करे भी दे सकते हैं। बस एक इन इन मैसेजेस के लिए मैं मेहनत करती हूँ, सच्ची कह रही हूँ मैं आपको, ठीक है। इन मैसेजेस के लिए मैं मेहनत करती हूँ कि यार सेशन से जाओ तो सेटिस्फाई होके जाओ कि हाँ कुछ पढ़ के गए थे, मजा आया। अरे क्या बात है दोस्तों, फोर केरला इसका करेक्ट आंसर है। इसमें कुछ भी नहीं था, बहुत इजी क्वेश्चन था। जो टैपियोका है वो केरला में ग्रो होता है। बाई चांस कोई मेरा सेशन में नया जुड़ता है, नया सेशन देखता है, यार आपको ठीक है टेंशन नहीं करनी, ठीक है, आपको टेंशन नहीं लेनी, आपको बस सेशन में आए हो आप, लिंक विंक का अगर आपको नहीं आ रहा करना क्या होता है कैसे होता है, तीन सेशंस लगा लो। मैं आपको जस्ट ये कह रही हूँ कि तीन सेशंस लगा लो आप मेरे, बस तीन सेशंस के बाद आप कभी सेशन छोड़ के नहीं जाओगे, ये मेरा वादा है आपसे फ्रेंड्स। उसके बाद रीजन और फूड मटेरियल ये हमें फिर से याद करने हैं क्योंकि इनसे क्वेश्चन आएगा, ठीक है। Thank you पुलकित जी, ठीक है। सबसे पहले आता है हांगकांग। अनुराधा जी इंग्लिश तो इंग्लिश वाली मैम पढ़ाते हैं, ठीक है। रितिका मैम जो इंग्लिश के सेशंस लेते हैं वो इंग्लिश पढ़ाते हैं। मैं EVS और साइंस, साइंस पेडागॉजी और EVS की पेडागॉजी की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी है। वेरी गुड, मजा ही आना चाहिए क्लास में, ठीक है। हम अपन को क्या करना है, सब कुछ याद करना है, क्लास से याद करके जाना है, घर भर के टंटे नहीं है, ठीक है। अब फ्रेंड्स रीजन और प्लेस, सबसे पहले हांगकांग, लिंग हुन फेन, लिंग हु फेन जो स्नेक ऑफ मीट है वो हांगकांग में है, याद रखना ये बात। कश्मीर से fish cooked in mustard oil Kashmir से है, ध्यान में रहे। Goa fish cooked in coconut oil. अब क्वेश्चन ऐसे भी आ जाता है जो फिश है वो कुक होती है मस्टर्ड ऑयल में, कहाँ? आपको ध्यान में रखना है कश्मीर। सरसों के तेल में मछली पकाते हैं कश्मीर के लोग, और गोवा वाले लोग नारियल के तेल में, कोकोनट के तेल में पकी हुई मछली लाइक करते हैं, खाते हैं। ये बहुत बारीक सा पॉइंट है, आपको ये याद करना है। केरला याद तो क्या ही करना है, सेशन में आना है, याद हम बार बार ही बोल बोल के कर लेंगे। केरला से फ्रेंड टैपियोका और कड़ी मेड ऑफ कोकोनट है, ये आपको ध्यान में रखनी है। फिश जो है यहाँ पर कोकोनट ऑयल में पकाई जाती है। कोस्टल एरिया है जो सदर्न इंडिया का, वहां पे sea food cooked in coconut oil है, ये भी ध्यान में रखना। अहमदाबाद और गुजरात में ढोकला मिलता है विद चटनी, लेमन राइस और मिठाई। एक क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आया था, अगर एक वेंडर आ, कुछ बेच रहा है और वो जो ट्रेन है वो रुकी गुजरात में, तो क्या क्या होगा खाने में, क्या चीज वो बेच रहा होगा? Dhokla with chutney, lemon rice and mithai. Valsad बटाटा वड़ा, पूरी शूंक दूध, उडुपी से इडली वड़ा है, बिहार से लिट्टी चोखा, बिहार से मधुबनी पेंटिंग, बिहार से मेरा bee keeping, Bihar October to December, Bihar से बड़ा कुछ है, ठीक है। उसके बाद मिजोरम से राइस है, असम से आपकी राइस, टी, ये सब कुछ है। असम से मूगा सिल्क है, बोडो है, असमी असम की लैंग्वेज है, घर यहाँ असम में कैसे होते हैं, ये सारी बातें बिहू असम से है। हम लोगों को हर पॉइंट पर बार बार करनी है ताकि याद रहे।
Which one of the following can find its partner, female partner, many kilometer away by the smell? ऐसा कौन है जो सुगंध से, स्मेल से अपने फीमेल पार्टनर को, जो उसकी मादा पार्टनर है साथी, उसको बड़ी दूर से पहचान लेता है? जल्दी बताओ क्या आंसर है। क्या बात है, वेरी गुड। बहुत लोग बहुत बढ़िया बढ़िया कनेक्शंस कर रहे हैं। मैथ्स uh, की पेडागॉजी की, uh, अच्छा पेडागॉजी आप, मुझे लगा सॉरी मैथ्स की पेडागॉजी पूछ रहे हो। राजीव जी पेडागॉजी की क्लास भी हो जाएगी, आप टेंशन मत लो। नेक्स्ट वीक uh, शायद, हाँ नेक्स्ट वीक साइंस पेडागॉजी पे सेशन है, उससे नेक्स्ट वीक फिर मैं पेडागॉजीज पर भी ज़्यादा जोर दे दूंगी। वैसे पेडागॉजीज के दो तीन चैप्टर्स मैंने आपको करा दिए हैं, पेडागॉजी भी मैं आप लोगों को इसी तरह से कंप्लीट कराऊंगी। फिर इसी तरह से पूरी की पूरी EVS की रिविजन करा करेंगे जिसमें कंटेंट और पेडागॉजी को लिंक बना के रिलेट कर लेंगे। फिलहाल के लिए तो हमने सिक्स का एक लिंक बनाया पेडागॉजी के साथ कि सिक्स थीम्स होती हैं, ठीक है, बाकी पेडागॉजी भी ऐसे ही एक सेशन में कर लेंगे। क्या बात है फ्रेंड, सिल्क वर्म इसका करेक्ट आंसर है। जो सिल्क वर्म होता है वो क्या करता है, अपनी मादा साथी को, अपनी फीमेल पार्टनर को उसकी स्मेल से पहचान लेते हैं, ठीक है। तो चलो कुछ पॉइंट रिवाइज करते हैं जो इंपॉर्टेंट है इससे रिलेटेड। एंट्स हैं जो अपने ग्रुप को एक स्पेशल टाइप ऑफ ऑर्डर से फ्रेंड्स पहचान लेती है। जो चींटियां होती हैं उनका एक जो समूह होता है, ग्रुप होता है, उसको एक स्पेशल सी गंध, स्पेशल सी स्मेल से पहचान लेती हैं। कुछ इंसेक्ट्स ऐसे होते हैं जो attract attracted towards their mate. कुछ ऐसे इंसेक्ट्स होते हैं जो अपने मेट की तरफ, अपने जो पार्टनर की तरफ अट्रैक्ट होते हैं उनकी स्मेल से, वो दूर से ही पहचान लेते हैं, अच्छा इतनी गंध, ये गंध आ रही है, मतलब ये मेरा पार्टनर है। एग्जाम्पल सिल्क वर्म है जो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था। उसके बाद फ्रेंड्स हम आउल के बारे में भी डिस्कस करेंगे। जब बात छिड़ी है तो सभी चीजों को नबेड़ते हुए चलो, कुछ भी छोड़ो मत। आउल जो उल्लू होता है वो ऑलमोस्ट फुली रोटेट कर लेता है अपने हेड को, क्योंकि उसकी आंखें गड़ी हुई होती है, फिक्स्ड होती है। आप यहाँ पे देखो इमेज में, ठीक है, उसकी आंखें फिक्स्ड होती हैं तो ऑलमोस्ट अपनी गर्दन को पूरा रोटेट आउल कर सकता है। स्पाइडर जो है वो अलोन रहते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। जो स्पाइडर है वो अलोन रहते हैं, कभी भी कॉलोनी में नहीं रहते, ये समूह नहीं बनाते, स्पाइडर अलोन रहते हैं। ये पॉइंट I guess सारे आपको क्लियर है, ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल तमन्ना जी, थर्टी में से थर्टी हम सबको लेके आने हैं एग्जाम में किसी भी हालत में। शाबाश, क्या बात है फ्रेंड्स, बहुत सारे अच्छे कनेक्शन कर रहे हो। कुछ लोग साइंस के फॉर्मिक एसिड को भी जोड़ रहे हैं, very good. Rashid took out his, अच्छा ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करो। Rashid took out his pair of spectacles. Rashid ने क्या किया, अपने स्पेक्टिकल्स का पेयर निकाला, उसने ब्लू किया, वहां से फूका दो तीन बारी। The glass of the spectacles became hazy. जो ग्लास है उसके स्पेक्टिकल के वो थोड़ा धुंधला सा हो गया, हेजी सा हो गया। रीजन बताओ। Water from his mouth formed a film on the glass of spectacle. जो उसके मुंह से पानी निकला उसने एक परत बना ली ठीक है, उसके स्पेक्स के ग्लास पर। Hot air from his mouth evaporated to form a water film on the glass of his spectacle. वो कहते हैं जो हॉट एयर है जो मुंह से निकली वो इवेपोरेट हो गई और एक वाटर की फिल्म बन गई। Hot air from the mouth condense to form tiny droplets of the glass on his spectacles. जो हॉट एयर है जो मुंह से निकली वो टाइनी टाइनी ड्रॉपलेट्स बन गई उसके शीशे पर, ग्लास पर, उसके स्पेक्टिकल्स के, ठीक है। Cold air from his mouth condenses to form tiny droplets on the glass of spectacles. जल्दी बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। अरे क्या बात है, मेरे बोलने से पहले ही, ठीक है, बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर दे दिया है। मेरे दोस्तों इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री है। कैसे डिस्कस करेंगे, बट ऑप्शन देखते हैं। Hot air from his mouth, उसके मुंह से जो गर्म हवा निकली वो कंडेंस हो जाती है, टाइनी टाइनी से ड्रॉपलेट्स बन जाते हैं ग्लास के ऊपर चश्मों के। आपने कभी देखा होगा जो लोग स्पेक्स पहनते हैं वो कभी अगर मुंह कवर करके स्कूटर वूटर चलाते हैं तो कभी-कभी क्या होता है कि वो जो एयर निकलते हैं उनसे उनके ग्लासेस धुंधले धुंधले हो जाते हैं, ठीक है। अब पढ़ते हैं इसके बारे में, ये एक नोट है जिसके बारे में हमें पता होना चाहिए। देखो फ्रेंड्स, एक चीज हमेशा एक चीज देखना, कभी भी खाना अगर गर्म हो, ठीक है, आप क्या करते हो, गर्म खाना है आप चम्मच उठाते हो, फूक मारनी शुरू कर देते हो। मैं मान गई, आपसे अगर कोई पूछे कि भाई खाने में फूक क्यों मार रहे हो, आप बोलते हो यार मेरे मुंह से ठंडी ठंडी हवा निकलेगी, मेरा खाना क्या हो जाएगा, मेरा खाना हो जाएगा आराम से, क्या हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा मेरा खाना। तो आपने मुंह से फूक मारी खाने को ठंडा करने के लिए, पहला पॉइंट। दूसरे केस में जब ठंड होती है तो आप लोग क्या करते हो, फूक मार के अपने हाथ से रगड़ रगड़ के गर्म करते हो। मैंने बोला कि यार अब फूक मार के क्यों गर्म कर रहे हो, आपने बोला यार मेरे मुंह से गर्म हवा निकल रही है, जब मैं हाथों पे फूक मार के ऐसे ऐसे रब करूंगा ना मेरे हाथ गर्म हो जाएंगे। तो मैंने आपसे एक सवाल पूछा कि यार खाना, अ, ग-, ठंड, ठंडा करने के लिए फूक मारी, हाथों को गर्म करने के लिए फूक मारी, चक्कर क्या है? तो आपने आंसर दिया कि हमारे मुंह में से जो एयर निकलती है ना मेरे फ्रेंड्स, वो जो एयर हमारे मुंह से निकलती है वो डिपेंड करता है बाहर का एनवायरनमेंट कैसा है। अब खाना गर्म है तो हमारे मुंह से जो भी एयर निकलेगी वो ठंडी निकलेगी, जो खाने को ठंडा करेगी। बाहर ठंड बहुत ज्यादा है तो अगर आप अपने हाथों में हवा फूकोगे और जोर जोर से रगड़ोगे तो होगा क्या, आपके मुंह से इस टाइम पे गर्म हवा निकलेगी क्योंकि बाहर ठंड बहुत ज्यादा है। तो ये बात हमेशा ध्यान में रखनी है, हमारे मुंह से जौन सी भी हवा निकलती है वो बाहर के टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करती है, ठीक है। अब लॉजिक और फंडा समझो इसके पीछे क्या था क्वेश्चन में। क्वेश्चन में है अगर have you ever thought why glasses और spectacle become hazy when you blow on them. क्या आपने कभी सोचा है कि जो ग्लासेस है ये आपका चश्मा है, अगर हम इसमें मैं ब्लो करूंगी तो ये जो है चश्मा मेरा क्या हो रहा है, हेजी हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? ठीक है, अगर आपसे कोई सवाल पूछे, जो एयर ब्लो होती है हमारे माउथ से फ्रेंड्स, वो हॉट होती है, वो गर्म होती है। वो मिरर जो होता है हमारा, जो चश्मा है वो ठंडा है, ठीक है, चश्मे के ग्लासेस ठंडे हैं। जब आप गर्म हवा अपने मुंह से चश्मे के ऊपर जाएगी तो हॉट एयर जो है उसमें क्या होगा, वाटर वेपर्स होंगे, जिस वजह से वाटर ड्रॉपलेट्स बन जाएंगे और चश्मा हेजी हेजी हो जाएगा। इसीलिए जो चश्मा है वो हेजी हो जाता है, हमारे मुंह की गर्म हवा उसके ऊपर जाती है, कंडेंस हो जाती है, वाटर ड्रॉपलेट्स बन जाते हैं और चश्मा हेजी हो जाता है, जो हमारे ऑप्शन नंबर थ्री में था। बिल्कुल जी, thank you let's learn जी, आपने भी बोला सेशन अच्छा है, thank you very much. The neighbouring states of Gujarat are, अरे भाई ये वाला क्वेश्चन बताओ, ठीक है, नेबरिंग स्टेट ऑफ गुजरात बता दो और बढ़िया सा बता दो। <laughs> Thank you so much Sonika Singh ji, ठीक है, तो जल्दी बताओ नेबरिंग स्टेट क्या, कौन सी गुजरात की? यार ये तो सही पे हो जाएगा, अब तो मैप पक्का हो चुका है, हमको मैप आ चुका है, ये क्वेश्चन पक्का सही है। जल्दी बता दो फ्रेंड्स, जल्दी। क्या बात है, वेरी गुड, बहुत सारे बच्चों का आंसर, नेहा दुबे जी का आंसर आ गया है, ठीक है, और भी लोग ठाठा ठाठा करके आंसर बता दो, शाबाश। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर फोर है friends, neighbouring state of Gujarat पूछा गया था, कोई औखा क्वेश्चन नहीं है। गुजरात के नेबरिंग में राजस्थान लगता है, मध्य प्रदेश लगता है, महाराष्ट्र लगता है। वर्ली पेंटिंग्स और वर्ली ट्राइब्स मेरी महाराष्ट्र से है, मध्य प्रदेश से मेरी पिथौरा पेंटिंग्स है, राजस्थान से मेरा बहुत कुछ है, राजस्थान से मेरी खेजड़ी के ट्रीज है, राजस्थान से राजस्थान के घर है, तो राजस्थान से हमने बहुत कुछ पढ़ा है। गुजरात से मेरी पटोला साड़ीज है, गुजरात का ढोकला विद चटनी, ठीक है, लेमन राइस मिठाई, ये सारा कुछ गुजरात से है। ये सारी बातें हमें लिंक करते हुए, याद करते हुए चलनी है। मेरे को नहीं लगता कि अब आपका कुछ भी कभी गलत होने वाला है। Madhubani is a traditional art form named after a village in a state of. Madhubani कौन सी स्टेट से है बताओ? ये 2016 में क्वेश्चन था। अब मेरे को तो नहीं लगता कि 2016 का ऐसा कोई भी क्वेश्चन है जो आपसे ना होता हो, ठीक है, माना एक आधा क्वेश्चन गलत हो सकता है, वो तो हम कभी-कभी एक्साइटमेंट में भी गलत कर देते हैं, बट 99% सभी का सब कुछ करेक्ट होगा। जल्दी से बताओ, अरे वेरी गुड गुड्डी जी, जल्दी से मुझे बताओ मधुबनी पेंटिंग्स कहाँ से हैं? महाराष्ट्र से है, वेस्ट बंगाल से है, ओडिशा से है या बिहार से है?
कोई बात नहीं फ्रेंड्स, टेंशन नहीं लेनी, रॉन्ग वॉन्ग यहाँ पे सौ रॉन्ग हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ता हमें। एग्जाम में बस एग्जाम में रॉन्ग नहीं करना, ठीक है। मुझे आपके फुल मार्क्स चाहिए थर्टी में से थर्टी, और सभी के। मेरे को ये नहीं होता कि यार चल मेरे सेशन में कम से कम डेढ़ सौ बच्चे लाइव आए या पचास के भी आ गए तो भी क्या है, सौ के नहीं भी आए, नहीं चाहिए तो डेढ़ सौ से डेढ़ सौ से चाहिए जो भी लाइव आए। और लाइव के अलावा जो मेरे फ्रेंड्स सेशन वैसे देखते हैं, ठीक है, हमेशा सेशन को लाइक करते हैं, उन सबके भी मुझे फुल चाहिए। जो लोग मेरे साथ कनेक्टेड हैं, आप सब मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो भाई। थर्टी में से थर्टी, क्या बात है, एक्सीलेंट फ्रेंड्स। इसका करेक्ट आंसर बिहार है। मधुबनी पेंटिंग बिहार राज्य से है। मधुबनी पेंटिंग जो होती है वो प्राकृतिक कलर, नेचुरल कलर से बनाई जाती है। नेचुरल कलर्स फूलों से, पत्तियों से आ, मिलते हैं, लिए जाते हैं। मधुबनी पेंटिंग को चावलों के पेस्ट से आकर्षित किया जाता, सुंदर बनाया जाता है, ठीक है। उसके बाद मधुबनी पेंटिंग्स के बारे में और क्या है, मधुबनी पेंटिंग्स क्या क्या दर्शाती है। मधुबनी पेंटिंग्स एनिमल्स हो गए, बर्ड्स हो गए, ह्यूमंस, पेड़ पौधे, ये सारी चीजें मधुबनी पेंटिंग्स दर्शाती है। बिहार से लिट्टी चोखा है, ठीक है। और बिहार से क्या क्या है friends, October to December bee keeping, ये सारा कुछ बिहार राज्य से है, ये हम सबको याद रखना है। लीची भी बिहार से फेमस है, ठीक है जी, शाबाश, वेरी गुड, सभी को वेरी गुड है यार। नहीं बिल्कुल आ, आ, गुड़िया जी, मैं बिल्कुल, मैं अभी तो मैं बिल्कुल नहीं, ठीक है। आप मुझसे पूछ रहे हो मैम आप मैरिड हो, नहीं मैं मैरिड नहीं हूँ, ठीक है। तो चलो फ्रेंड्स आगे बढ़ो, क्वेश्चन सॉल्व करो। Which one of the following is correct statement, इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Malaria is caused when a female mosquito which has bitten a malaria patient bites another person. एक व्यक्ति जिसने एक मलेरिया के व्यक्ति को बाइट किया और दूसरे को बाइट कर लिया तो मलेरिया फैलता है। Malaria is caused by mosquito bite at night, रात को मच्छर लड़े तो मलेरिया होगा। Malaria is caused by mosquito bite, malaria मच्छर के काटने से लड़ता है। Malaria is caused by a female mosquito bite, malaria एक फीमेल मस्कीटो बाइट से काटने से लगता है। वेरी गुड फ्रेंड्स, आप बहुत बहुत कुछ बहुत अच्छा कनेक्ट करते हो यार, ठीक है। ट्विंकल, ज्योति, रेखा, सभी लोगों ने, पुलकित, सभी लोगों ने बहुत अच्छा कनेक्ट किया फ्रेंड्स। पता है क्या होता है, नाम अब इतने ज्यादा होते हैं ना, मैं सोचती हूँ अगर मैंने बाई चांस किसी का नाम ले दिया और किसी का मिस हो गया तो आप लोग फिर नाराज हो जाओगे, इसीलिए मैं जब वेरी गुड बोलती हूँ तो आप सभी के लिए है, ठीक है। जल्दी से बता दो इसका करेक्ट आंसर क्या है। और thank you so much friends, आप लाइव आए, 150 लोग लाइव हो गए। पहले तो मैं 200 पे बहुत खुश होती थी, क्या बात है सेशन में 200 से ज़्यादा लाइव आए, आपको thank you बोलती थी। बट अब एग्जाम का टाइम हो गया, आप वैसे ही लाइव आना कम हो गए हो, आप 150 भी लाइव आ रहे हो वो भी मेरे लिए बहुत है। थैंक यू सो मच आप सभी लोगों को जो मेरे लिए सेशन में लाइव आए हो, थैंक यू सो मच।
Friends correct answer option number four है, malaria is caused by female mosquito bite. Malaria जो है फीमेल मस्कीटो बाइट से होता है। कुछ लोग कोई बात नहीं ऑप्शन नंबर वन भी लगा रहे हैं, यार टेंशन मत लो, अभी देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या है। इसका करेक्ट आंसर डी है मेरे दोस्तों, ए नहीं है, ठीक है। तो मलेरिया देखते हैं friends. Malaria is a life threatening disease. जो मलेरिया होती है वो जानलेवा बीमारी है, लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज है। It is typically transmitted through a bite of an infected female Anopheles mosquito. जो अन, जो फीमेल मादा एनोफिलिस मस्कीटो है उसकी बाइट से जब वो मच्छर किसी को काटेगा तब उस व्यक्ति को मलेरिया हो सकता है। ये बात हमें ध्यान में रखनी है। Infected mosquito carry plasmodium parasite. जो इन्फेक्टिव इन्फेक्टेड मस्कीटो है, ठीक है, उसमें वो क्या कैरी करते हैं, प्लास्मोडियम पैरासाइट कैरी करते हैं, प्लास्मोडियम के प्रजीव कैरी करते हैं। जब वो मस्कीटो काट देते हैं, जो ये प्लास्मोडियम पैरासाइट है ये हमारी ब्लड स्ट्रीम में चला जाता है, जिस वजह से मलेरिया होता है। आपको फीमेल एनोफिलिस मस्कीटो को याद रखना है मेरे फ्रेंड्स, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। हाई फीवर होता है, चिलीज रिगर्स होता है, बहुत ज्यादा ठंड लगती है, कपकपी सी उठती है, बुखार होता है इसमें, ठीक है। तो क्या करा जाता है, ड्राइड पाउडर बाक, जो सिंकोना का पेड़ है उसकी जो बाक है, उसकी छाल है, उसको बॉयल कर देते हैं और व्यक्ति को पिलाया जाता है, ठीक है, मलेरिया की ट्रीटमेंट के लिए। अब आजकल के टाइम में तो टैबलेट्स भी आ गई है मलेरिया की, पहले टाइम में सिंकोना के रिलेटेड भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ये हम सबको याद रखना है। और जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में इसमें लिख के बता दो ऐसे कौन थे, कौन से साइंटिस्ट थे जिसने मलेरिया की दवाई को इन्वेंट किया था। दूसरी बात, उन्होंने मलेरिया के पेट में मच्छर के पेट में झांक के देखा था। तीसरी बात, उन्हें नोबेल प्राइज मिला था। जल्दी से मुझे बता दो। नेहा जी, इसका correct answer option number D है। देखो मैं आपको दिखा देती हूँ। Malaria is caused by female mosquito bite. जो फीमेल मस्कीटो बाइट है, मादा मच्छर है, उसके काटने से मलेरिया होता है। यहाँ क्या लिखा है फर्स्ट ऑप्शन जिसमें आप कंफ्यूज हो रहे हो, malaria is caused by female mosquito bite, mosquito which has bitten a malaria patient. ऐसा नहीं है। अगर मान लो किसी व्यक्ति को मलेरिया है, अगर कोई मच्छर उसको काटेगा जिसको मलेरिया है, अगर वो किसी और को काटेगा तो मलेरिया नहीं फैलेगा। अगर नॉर्मल मच्छर काट रहा है तो मलेरिया क्यों फैलेगा? अगर वो फीमेल मस्कीटो है, मस्कीटो में अगर प्लास्मोडियम पैरासाइट है, मस्कीटो में अगर प्रजीव है प्लास्मोडियम के, तो वो व्यक्ति को काटेगा तो मलेरिया होगा, ठीक है। यहाँ पे वो कह रहे हैं कि अगर कोई भी female mosquito X Y Z, मान लो कोई भी मादा मच्छर ने जिस व्यक्ति को मलेरिया है उसको काटा और उसने फिर दूसरे को काटा तो मलेरिया हो जाएगा। नहीं, मलेरिया के होने के लिए उस मच्छर के पास प्लास्मोडियम पैरासाइट होने जरूरी हैं, तब होता है, ठीक है। डी ही इसका करेक्ट आंसर है।
अब कुछ लोग ऐसे बोलते हैं मैम ए आंसर है, कुछ कहते हैं डी आंसर है। फ्रेंड्स इसका डी राइट आंसर है, ठीक है। वेरी गुड रोनाल्ड रॉस इसका करेक्ट है। अगर फिर भी देखो, मैं आप हमेशा जब भी आप कहते हो नहीं मैम ये होगा ये होगा, मैं हमेशा क्रॉस चेक करती हूँ, हमेशा, ठीक है। अगर आप फिर भी कहते हो कि नहीं मैम ए होगा, क्रॉस चेक करो, मैं जरूर आंसर की में जाके एक बार क्रॉस चेक जरूर करूंगी। बाय चांस अगर मैंने जो बताया गलत हुआ, अगले सेशन में वो डिस्कस किया जाएगा, ठीक है, ये पक्का है। और अगर मैंने डिस्कस नहीं किया तो इसका मतलब जो मैंने आपको कराया है वो करेक्ट है। मुझे खुद को होता है कि हमेशा आपको चीज करेक्ट की जाए, कराई जाए, दो दो तीन तीन बारी क्रॉस चेक की जाए कि गलती से भी कुछ गलत नॉलेज ना आप लोगों को चले जाए, ठीक है। तो मैं एक बारी चेक जरूर करूंगी। लेकिन इस ऑप्शन में क्या है, malaria is caused when a female mosquito which is bitten a malaria patient bites another patient. ये ऑप्शन ये है, ये ऑप्शन है malaria is caused by a female mosquito bite. मैं जरूर इस ऑप्शन को चेक कर लूंगी अगर आप कहते हो तो, ठीक है, आप टेंशन मत लो। यहाँ पर बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि मैम राइट है, फोर ही राइट है, फोर ही राइट है, फोर ही राइट है। दो तीन लोग कह रहे हैं जो मैम वन भी राइट हो सकता है, हो सकता है वन भी राइट हो। मैं जरूर चेक करूंगी, आप उस चीज की टेंशन बिल्कुल भी मत लो। अगर गलत हुआ, मेरा वादा है आपसे, अगले सेशन में एक क्वेश्चन दोबारा डिस्कस करेगा, मैं अपनी गलती को एडमिट करते हुए आपको जरूर करेक्ट आंसर बताऊंगी, ठीक है। चलो फ्रेंड्स जरूर इसको चेक करेंगे, ठीक है, ऐसी कोई टेंशन मत लो आप। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ। Reena stays in Delhi, she wants to visit her aunt in Gwalior. Reena जो है वो दिल्ली में रहती है, उसकी अब उसको अपनी आंट को विजिट करना है जो ग्वालियर में रहती है। कौन सी डायरेक्शन में वो ट्रैवल करेगी, जल्दी से मुझे बताओ। बिल्कुल को अविका जी फिक्र मत करो, हो जाएगा, ठीक है। आ, देखो अब डी है ए है, फिक्र मत करो, बहुत सारे बच्चे डी कह रहे हैं, कुछ कुछ बच्चे ए भी कह रहे हैं, तो हम जरूर चेक करेंगे फ्रेंड्स क्या ऑप्शन होगा, ठीक है। आप लोग यहाँ पर D ma'am A ma'am D ma'am A ऐसे मत करो, मैं जरूर चेक करूंगी, अगर गलत होता है तो मैं पक्का करेक्ट आंसर कन्वे करूंगी, आप टेंशन मत लो। मेरे को अपनी गलती को एडमिट करने में यार कभी प्रॉब्लम नहीं होती, क्योंकि मकसद आपको सही नॉलेज देना है। मकसद ये नहीं है कि नहीं मैं बोलूँ ना जी मैं तो परफेक्ट हूँ, मैं गलती हो ही नहीं सकता, ऐसा कुछ नहीं है। मैं भी इंसान हूं, इंसानों से गलती हो जाती है, गलत होगा नेक्स्ट सेशन में डिस्कस होगा, अगर बाई चांस नहीं गलत हुआ तो फिर डिस्कस मैं नहीं करूंगी, जस्ट आपको ये कह दूंगी कि फ्रेंड्स जो आंसर मैंने कराया वो करेक्ट था, चेक मैं जरूर करूंगी। अरे मैप की टेंशन नहीं लेनी फ्रेंड्स, जल्दी बताओ इसका आंसर क्या होगा।
देखो कुछ बच्चे लिख रहे हैं मैम मुझे मैप ही नहीं समझ आता, ठीक है। सबसे पहले तो फ्रेंड्स इसका correct answer option number three south है। डिस्कस करते हैं कैसे। रीना दिल्ली में रहती है और उसको ग्वालियर में किसी से मिलना है। अब क्या है, कुछ लोग हमेशा ऐसे कहते हैं कि हमें मैप समझ नहीं आता, ठीक है। फ्रेंड्स देखो मैप में कुछ समझने का नहीं है, मैप में जस्ट एक चीज है कि हमें क्या करना है, मैप को दिमाग में बसाना है। आपको जस्ट ये पता होना चाहिए कौन सी स्टेट कहाँ है। देखो इतना तो मुझे पता है, आपको इतना तो पता है नॉर्थ क्या होता है, साउथ क्या होता है, ईस्ट क्या होता है, वेस्ट क्या होता है। ये तो कोई बड़ी बात नहीं है किसी के लिए, ये चीजें तो आप सभी को आती हैं, ये चीजें आप सबको पता है। नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ ये तो आपको सबको पता है, इट्स नॉट अ डील. सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, हमें यही नहीं पता होता कौन सी स्टेट कहाँ है, हमें यही नहीं पता होता कौन सी स्टेट के नेबरिंग कौन सी स्टेट लगती है। इसी वजह से हमारा हो जाता है क्वेश्चन गलत। यार पहली बात, जिनका मैप वीक है कमरे में मैप लगाओ, ठीक है। प्लीज अगर आप मुझे अपना दोस्त मानते हो ना तो मेरी सच में कहना मानो, मैप कमरे में लगाओ रोज के आपको दस से पंद्रह मिनट, आपको स्पेशल नहीं देखना। मान लो आप बाल कॉम कर रहे हो, मान लो आप तैयार हो रहे हो, रूम में आए, खाना खाते खाते आप उस मैप पे नजर दौड़ाओ, रोज का याद कर लो। अच्छा मैंने कोई पांच स्टेट्स नॉर्थ की याद ही याद करनी है, पांच पांच करके करो। आपने देख लिया अच्छा जम्मू कश्मीर का है, हिमाचल प्रदेश का है, ठीक है, आपने सारी स्टेट देख ली कौन सी कौन सी स्टेट का है, वो स्टेट्स को दिमाग में बसाओ, सिर्फ उन्हीं को देखो एक दिन, ठीक है। अगले दिन अगली पांच देखो, पुरानी पांच भी देखो, नई पांच भी देखो, उनको दिमाग में बसाओ। अगले दिन और पांच ऐड करो और इसी तरह से मैप को दिमाग में सेट करते रहो। एक मैप कॉपी पे ड्रॉ करो, मार्क करो कि यार आज मैंने पांच स्टेटें याद की थी अपना मैप देख के, फटाफट से मैप में मैं ना मार्क करके देखती हूँ, अच्छा ये वाली स्टेट यहाँ है, ये वाली स्टेट यहाँ है, ये यहाँ, ये यहाँ, मुझे याद हो गया। मैप ऐसे पक्का होता है फ्रेंड्स। बाकी मैं सेशन में तो आपको मैप करवाती रहती हूँ, आप उसकी टेंशन मत लो, जब तक पेपर होगा आप पक्के हो ही जाओगे मैप में। न्यू दिल्ली से एक व्यक्ति को ग्वालियर जाना था, यहाँ है फ्रेंड्स न्यू दिल्ली और ये रहा आपका ग्वालियर, वो साउथ की डायरेक्शन में जाएगा, ठीक है। ये बात ऐसे होनी थी, ये इसी तरह से क्वेश्चन होना था, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये, ठीक है। हाँ बिल्कुल, मैप को पक्का लगाओ, स्क्रीन पर मैप लगाओ, ठीक है, जैसे भी होता है मैप को इसी तरह से स्ट्रॉन्ग करो अपने मैप को, आपका मैप जरूर पक्का होगा। जिन भी लोगों को सेशन अच्छा लगे फ्रेंड्स, प्लीज जाने से पहले लाइक बटन ठोक के जाना, ठीक है, लाइक ठोके बिना जरूर जाना, वो इंपॉर्टेंट है। और I guess एक चीज बताओ पहले मुझे यार कि आप लोगों को EVS पढ़ी आप लोगों ने, आप में से ऐसे कौन से हैं, 156 लोग मेरे साथ अभी लाइव जुड़े हैं, आप में से ऐसे कौन से कौन से हैं जो कॉन्फिडेंटली कह सकते हैं कि हमारी EVS हो गई, हमारी EVS स्ट्रांग है, हमारे को EVS अच्छे से आ गई। प्लीज मैं जानना चाहती हूँ कि कितने कितने लोगों को ये चीज, ठीक है, लगती है कि वो EVS के पार्ट में अब स्ट्रांग हो चुके हैं, उन्हें EVS आ चुकी है। Thank you so much Shikha ji.
क्या बात है, वेरी गुड। नित्य गुप्ता जी ने मैप लगाया है, बिल्कुल बिल्कुल मैप ऐसे ही याद हो जाता है, मैप की टेंशन नहीं लेनी। क्या बात है Namrata ji, thank you so much. Garima, Mallika Rani, Priyanka Paul, शाबाश, thank you so much friends. कोई बात नहीं जानवी जी, आपकी नहीं हुई EVS स्ट्रॉन्ग कर देंगे, आप बस सेशन अटेंड करने आओ, ठीक है। आप थोड़े से सेशन अटेंड करो, आप खुद बोलोगे मेरी भी स्ट्रांग है। अब तो मेरा टारगेट ही है कि आपके मुंह से निकलवाना है कि मेरी EVS स्ट्रांग है। सैनी साहब जी आप कह रहे हो मैम आप यार बहुत कहते हैं, एक्चुअली फ्रेंड्स बात ये है ना कि मुझे ऐसा होता है कि पढ़ाओ तो बिंदास पढ़ाओ, ठीक है, तो वो फ्लो फ्लो में कभी कभी हो जाता है। मैं बहुत ज़्यादा तो नहीं कहती, कभी कभी कहती हूँ, आप लोग मेरे फ्रेंड्स हो तो थोड़ा सा चलता है, अगर ज़्यादा लगता है तो मैं कम कर दूंगी, कोई बात नहीं, आगे से ध्यान रखूंगी इस बात का। क्या बात है, वेरी गुड। तमन्ना जी सेवेंटी परसेंट हो गई है, बहुत बेटर हो गई है शिखा जी की, शाबाश। अरे अंजलि जी वेरी गुड। अच्छा विद्या विवेक जी कह रहे हैं हमें नहीं आती, फिक्र मत करो विद्या विवेक जी, कुछ सेशंस के बाद आपके मुंह से भी मैं पक्का निकलवाऊंगी कि मेरी EVS स्ट्रांग हो गई है। अच्छा गुड़िया जी को मैप के अलावा सब क्लियर है। गुड़िया जी तो मैंने मेथड बताया ना आपको मैप करने का, प्लीज आप वो वाले मेथड से एक बारी मैप करो, ठीक है। आप उस मेथड से मैप जब करोगे आपका सच में मैप बहुत बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। क्या बात है, अनुराधा जी की भी कंप्लीट हो गई है, तो शाबाश। सभी लोगों का ऑलमोस्ट मैप सब कुछ कंप्लीट हो गया है। तो फ्रेंड्स एक चीज़ मैं जो आपको बतानी थी, पहली चीज़ तो ये अनाउंस करनी थी, कॉम्बो सेशन में ज़रूर जुड़ेगा, ठीक है। प्रीत मैम और केतन सर लेंगे एसएसटी और क्या कहते हैं आपकी टीचिंग एप्टीट्यूड का सेशन होगा। प्लीज़ सभी लोगों को जुड़ना है उस सेशन में, ग्यारह बजे होगा वो सेशन थर्सडे को, आपको टेलीग्राम पे पहले नोटिफिकेशन भी आ जाएगी। अब कोर्सेज की बात करते हैं, हमारे पास CTET में पेपर वन का पूरा कोर्स है, paper two maths and science वाला फुल कोर्स है अगर आपको खरीदना हो कभी, पेपर टू का सोशल साइंस वाला फुल कोर्स है, पेपर वन प्लस पेपर टू के कोर्सेज भी हैं जिनका मैथ साइंस सब्जेक्ट है, जिनका सोशल साइंस है उनके लिए भी है। सिर्फ किसी को सीडीपी खरीदनी है, कोई ऐसा सोचे कि मेरी सीडीपी वीक है मैंने सिर्फ सीडीपी खरीदनी है बाकी तो मुझे आता ही है, तो वो सीडीपी के लिए अलग से कोर्स भी है। पेपर वन पेडागॉजी सारी सब्जेक्ट की है हमारे पास, पेपर टू मैथ साइंस की पेडागॉजीज हो गई, ये सारा कुछ पेपर वन प्लस पेपर टू का कॉम्बो। पेडागॉजी, सिर्फ पेडागॉजी लेनी हो कि यार मेरी पेडागॉजीज वीक है बाकी सब मेरा स्ट्रॉन्ग है, तो आप ये सब ले सकते हो। हमारे पास ये सारे कोर्सेज बने हुए हैं, अवेलेबल है। Maths paper two content pedagogy ले लो, सोशल साइंस ले लो, हिंदी ले लो, कोई भी सब्जेक्ट आप कंटेंट प्लस पेडागॉजी भी बाय कर सकते हो। हमारे पास KVS D triple S B के कोर्सेज हैं, KVS PRT का पहल पूरा कोर्स, ये कॉम्बोज के साथ जनरल पेपर पीजीटी मिल जाता है आपको, D triple S B PRT और जनरल पेपर टीजीटी पीजीटी का, या D triple S B PRT plus KVS PRT का, ये सारे के सारे कोर्सेज हैं। टेलीग्राम पे मैं अपनी पीडीएफ दे दूंगी, अगर बाई चांस किसी को कोई हेल्प चाहिए, किसी को कुछ जानना है, पूछना है, नंबर पर कॉल करो, हमारे यहाँ पे नीचे दिया है, कोई भी टाइप की इंफॉर्मेशन आप ले सकते हो। अरे अंजलि जी टेंशन नहीं लेने की, ठीक है, साइंस वाइंस की टेंशन मतलब आप साइंस स्टार्ट हुई है, देखो EVS मैंने कंप्लीट करवाई है, EVS में मुझे पूरा कॉन्फिडेंस है कि 90% सबको आ गई, 10% जो कह रहे नहीं आई, मेरा अब अगला टारगेट है कि उनके मुंह से भी निकलवाना है कि हमको आ गई। अब रही बात साइंस की, आप टेंशन मत लो, धीरे धीरे जैसे साइंस कवर होती जाएगी, सेशंस हम आगे बढ़ते रहेंगे, हमें सारी साइंस भी आ जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। टाइम टेबल मेरे दोस्तों टेलीग्राम पर आ जाता है, आप प्लीज टेलीग्राम चैनल पे जुड़ें, टाइम टेबल देखें और टाइम टेबल वहां से देख लें, आपको सारा टाइम टेबल मिल जाता है। कम्युनिटी पे भी हम लोग पोस्ट कर देते हैं। मेरे सेशन नहीं भूलने, 6 बजे होते हैं ट्यूसडे से सैटरडे, उनमें लाइव पक्का आना है, जो मर्जी हो जाए, ठीक है। आप लोगों ने उनमें लाइव पक्का आना है यार, जो जो मर्जी हो जाए। मैं साइंस पढ़ाती हूँ तमन्ना जी, जो यूट्यूब पे सेशंस होते हैं KVS के लिए मैंने साइंस पढ़ाई है, बहुत सारे फिजिक्स के आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर किए हैं, केमिस्ट्री के सेशन चले हैं, मेरे साथ जुड़ो, साइंस देखो, बिंदास साइंस करेंगे और आप लोगों साइंस में भी इतने ही स्ट्रांग होगे जितने EVS में हो, ये मैंने आपको बता दिया। तो मेरे फ्रेंड्स इसी तरह से, अरे बिल्कुल पुलकित रावत, पुलकित रावत जी 30 में से 30 का टारगेट है, हम करके रहेंगे। सैनी साहब जी अभी तो मैं मैरिड नहीं हूँ, ठीक है, अ, अभी ऐसा कुछ विचार भी नहीं है कुछ टाइम तक, अगर कभी ऐसा होता है मैं पक्का आप लोगों को बताऊंगी जरूर, और पार्टी आप ले लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो चलो बिल्कुल सोनिका जी, अगर वैसे तो अभी तक ऐसा कुछ प्लान नहीं है, by any chance near future कभी आगे जाकर ऐसा कुछ होता है तो जरूर, ठीक है, आप लोगों के साथ शेयर करूंगी यार, आप लोग मेरे फ्रेंड्स हो, आप लोग मेरी फैमिली हो, ठीक है, एक अटैचमेंट सी आप लोगों के साथ। आप आते हो सेशन में, अब तो मैं नाम से आप लोगों को इतना जानने लग गई हूँ ना कि मुझे ऑलमोस्ट सभी का पता है कि अच्छा ये बच्चा मेरे सेशन में आता है, कौन कौन मेरा सेशन देखने आता है। अरे EVS ज्योति रेखा जी हम पूरी मस्त करेंगे, आप टेंशन मत लो। प्लीज गाइस, नीरज जी ने भी कह दिया अब तो प्लीज जाने से पहले लाइक बटन को ठोको। मिलते हैं ट्यूसडे को एक बहुत बढ़िया से सेशन के साथ, ठीक है। Bye bye, take care. I hope आप सबकी EVS मैंने स्ट्रॉन्ग कर दी है और बाकी जो बच गई है वो भी मैं कर दूंगी, मेरा प्रॉमिस है आप लोगों से। ऐसे ही जुड़ते रहो, प्यार देते रहो यार, सेशन में लाइव आते रहो, ठीक है, और लाइक लगाते रहो। Thank you so much जुड़ने के लिए, thank you, thank you so much.
पार्टी राजीव कुमार जी पक्का, अभी तो ऐसा प्लान ही नहीं है, बट हाँ अगर कभी नियर फ्यूचर ऐसा कुछ होता है, दो साल तीन साल चार साल, आप लोगों को मैं जरूर बताऊंगी, ये मेरा प्रॉमिस है आपसे। और टेलीग्राम चैनल आप EduTap CTET के नाम से डालो फ्रेंड्स, टेलीग्राम चैनल पे आप हो जाओगे ऐड, ऐसा कुछ नहीं है। आप टेलीग्राम को डाउनलोड करो, EduTap CTET KVS पर जाओ, टेलीग्राम बिंदास ऐड। ठीक है फ्रेंड्स, तो सभी को बाय है, टेक केयर। अच्छा राजीव कुमार जी ने बोला है call my name, bye bye Rajiv Kumar ji, मिलते हैं अगले सेशन में ट्यूसडे को। कोई भी ऐसा मैसेज जो इंपॉर्टेंट है मुझसे मिस हो गया हो, प्लीज बुरा नहीं मानना, कमेंट में लिखो, मैं जरूर आंसर करूंगी। वीडियो के नीचे मेरे यहां से बंद करते ही आपको कमेंट बॉक्स दिखना शुरू हो जाएगा। बाय बाय मेरे friends, take care, good night आप सभी को।